अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे दो कच्चे आलू से बहुत ही ज़बरदस्त नाश्ता। ये नाश्ता काफ़ी ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनता है, काफ़ी कम इंग्रेडिएंट्स में बनके तैयार हो जाता है। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए हुए बनाना स्टार्ट करते हैं। उसके लिए दो मीडियम साइज़ का आलू लिया था, आलू का छिलका निकाल लिया है और अच्छे से वॉश करने के बाद मैंने पानी में सोप करके रख दिया है। एक ग्रेटर लिया है, ग्रेटर की हेल्प से हम इसे अच्छे से ग्रेट कर लेते हैं। आलू में काफ़ी ज़्यादा मात्रा में स्टार्च पाए जाते हैं, इसलिए हमें पानी में ग्रेट करना होता है ताकि ज़्यादा काले ना पड़े। तो पानी जो है काफ़ी ज़्यादा गंदा है, इसे तीन से चार पानी अच्छे से वॉश कर लेना है ताकि आलू के अंदर जो स्टार्च है वो साफ़ हो जाए, निकल जाए, जिससे कि जो नाश्ता बनाएंगे Crispy बनेगा। दोबारा से हमने पानी डाल दिया है, पानी बिल्कुल साफ़ है। अब इसे रख देते हैं एक साइड पे। आधा कप मैंने सूजी लिया है। सूजी बारीक हो या मोटी कोई सी भी ले सकती हैं। बहुत ही हेल्दी recipe है, गर्मियों में आप इसे ज़रूर बनाइए। उसके बाद मैंने एक कप प्याज बारीक चॉप की हुई, आधा कप टमाटर बारीक चॉप किया हुआ, तीन से चार बारीक चॉप की हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। हाफ टी स्पून नमक, टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। एक चौथाई टीस्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, हाफ टी स्पून चाट मसाला। सभी चीज़ों को डाल देंगे। वन पिंच खाने का सोडा लिया है, अगर आप चाहें लेमन जूस भी ऐड कर सकती हैं। मैंने छः से सात करी लीव्स लिया था, उसको बारीक चॉप कर लिया था, उसे डाल दिया है। अगर आप चाहें इसको स्क्रिप करके हरा धनिया का भी इस्तेमाल कर सकती हैं। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। सूजी पानी को अच्छे से एब्जॉर्ब करती है, इसलिए हमें ध्यान में रखते हुए अच्छे से मिक्स करना है। तो मैंने आधा कप सूजी लिया था, तो इसके अंदर आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा पानी लग जाएंगे। तो काफ़ी अच्छे से इसे मिक्स कर लिया है। तो दोस्तों बहुत ही हेल्दी recipe है। मेरे चैनल पे बहुत ही सिंपल सिंपल recipes अवेलेबल है। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके चेकआउट कर लीजिएगा। तो ये देखिए, इसे अच्छे से मैंने सोप कर दिया है। अब इसे हम रख देते हैं एक साइड पे। अगले प्रोसेस की तरफ चलते हैं। गैस पे एक पैन रख दिया था, वन टीस्पून के करीब ऑयल डाल दिया है। ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। एक चौथाई टीस्पून ज़ीरा, एक चौथाई टी स्पून लौची जिसे मंगरेला भी बोलते हैं, एक चौथाई टीस्पून राई। सभी चीज़ों को डाल देंगे। अच्छे से क्रकल होने के बाद मैंने आलू को जो सोप करके रखा था उसके एक्स्ट्रा पानी को निकालने के बाद हम पैन में डाल देंगे और इसे अच्छे से हम भून लेंगे जब तक कि पानी अच्छे से ड्राई नहीं हो जाता और कि आलू हल्का फुल्का सॉफ्ट नहीं हो जाता। बहुत ही ज़बरदस्त recipe है दोस्तों, बहुत ही सिंपल इंग्रेडिएंट्स है। अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि मेरी आने वाली नोटिफिकेशन आप सब तक आप तक पहुंच सके। तो इसके अंदर मैंने थोड़ा सा करी पत्ता डाल दिया है जिससे कि एक अच्छी खुशबू आए।
क्योंकि जब हम कड़ी पत्ता का इस्तेमाल कच्चे में काट के करते हैं उसका अलग फ्लेवर आता है और भून कर इस्तेमाल करते हैं उसका अलग फ्लेवर आता है। तो इसलिए मैंने थोड़ा सा डाल दिया है। तो ये देखें अच्छे से भून गया है, पानी जो है ड्राई हो चुका है और आलू भी अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो ये नाश्ता काफ़ी ज़्यादा Crispy बनेगा। गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया है, इसे रख दिया है एक साइड पे ठंडा होने के लिए। तो चेक करते हैं, सूजी भी अच्छे से फूल चुकी है। इसके अंदर मैंने फोर टीस्पून के करीब डाल दिया है चने का बेसन, जिससे कि नाश्ता काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा देखने में और टेस्टी भी बनता है। उसी प्याले में मैंने थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से मिक्स करके ऐड कर दिया है। एक चौथाई टीस्पून रेड चिल्ली पाउडर। आलू को जो मैंने भून के रखा था अच्छे से ठंडा हो चुका था, उसे डाल दिया है। आलू का फ्लेवर इसमें काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है, काफ़ी ज़्यादा Crispy बनता है। तो इस प्रोसेस से अगर इस recipe को बनाएंगे तो काफ़ी ज़्यादा हेल्दी है। अगर आप चाहें तो बच्चों को लंच बॉक्स में और या फिर सुबह के नाश्ते पे इसे बना के इंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल तरीका है और जो चीज़ें इसमें अवेलेबल है वो चीज़ें आपके घर में आसानी से मिल जाती है। आप उसी से आप चटपटा सा नाश्ता बना के फैमिली फ्रेंड के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब एक ही साइड हम इसे एक से डेढ़ मिनट के लिए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसे हम रख देते हैं एक साइड पे। गैस की तरफ चलते हैं। गैस पे पैन रख दिया था, वन टीस्पून ऑयल डाल दिया है। ज़्यादा ऑयल का इस्तेमाल नहीं करना है। ये नाश्ता सिर्फ और सिर्फ दो से तीन चम्मच में बहुत ही ज़बरदस्त नाश्ता बनके तैयार हो जाता है। इतने सारे नाश्ते में बहुत ही कम ऑयल लगता है, लेस ऑयल है। तो आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करें। तो स्पून लेंगे या फिर आपको ये बड़ा स्पून ले, उसकी हेल्प से आप थोड़ा थोड़ा सा बैटर डालें। तो आप देख सकते हैं, आप इसकी थिकनेस अपने हिसाब से रख सकते हैं। तो एक ही बार में हमने चार तरह के नाश्ते, चार नाश्ते बना के तैयार किए हैं, यानी एक ही पैर में चार नाश्ता बना के तैयार कर सकती हैं एक बार में। तो बिना झंझट, बिना देरों घंटों खड़े हुए आप मिनटों में इतना ज़बरदस्त नाश्ता बना के तैयार कर सकती हैं। तो बस इस तरीके से मैंने इसे रख दिया है। बहुत ही अच्छा शेप भी आता है और बहुत ही फूला फूला सा ये नाश्ता बन के तैयार होता है। मीडियम फ्लेम करेंगे और इसे अच्छे से कुक होने देंगे। तो दोस्तों ये ऊपर से अच्छे से ड्राई हो चुका है। अब हम दोबारा से हल्का सा ऑयल लगाएंगे। इसके ऊपर हल्का हल्का सा ऑयल लगा देना है ताकि दूसरी साइड का भी नाश्ता अच्छे से क्रस्प हो सके। तो आप देख सकते हैं मैंने ज़्यादा ऑयल का बिल्कुल भी नहीं इस्तेमाल किया है। बहुत ही कम ऑयल में बहुत ही ज़बरदस्त सा नाश्ता बनने वाला है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और जिन लोगों ने अभी तक अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखा है, मैं उन लोगों को तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। तो प्लीज़ आप लोग भी इसी तरह प्यार और सपोर्ट बनाए रखें ताकि मैं आप सबके लिए एक अच्छे से अच्छे वीडियो शेयर कर सकूँ और आप लोग भी इसी तरीके से बनाएँ और फैमिली फ्रेंड के साथ इंजॉय करें।
तो एक साइड का नाश्ता अच्छे से कुक हो चुका है, अब दूसरी साइड भी हम इसी तरीके से कुक कर लेते हैं। दोनों साइड से हमें नाश्ते को अच्छे से क्रस्प कर लेना है। कलर देख के ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बहुत ही कम ऑयल में ये नाश्ता कितना ज़्यादा Crispy बना है। तो इस तरीके से नाश्ते को हमने दूसरी साइड भी अच्छे से एक से दो मिनट के लिए अच्छे से कुक कर लेना है। किनारे की साइड में हल्का हल्का सा ऑयल और डाल देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं बनाना है, वरना नाश्ता ऊपर से क्रस्प हो जाएगा, अंदर से कच्चा रहेगा। मीडियम फ्लेम पे बनाएंगे तो ये नाश्ता अंदर तक अच्छे से कुक हो जाएगा और हल्का बहुत ही सॉफ्ट बनता है, जालीदार बनता है और ऊपर से Crispy बनता है। तो आप देख रहे हैं कलर काफ़ी ज़्यादा अच्छा आया है। तो दोनों साइड का ये नाश्ता अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं। तो है ना दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त recipe. आज की recipe आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। एक लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, लाइक ही आप लोग की तरफ से इनाम होता है। मेरे चैनल पे बहुत ही सिंपल सिंपल सी recipes अवेलेबल हैं जो कि आपके किचन में, आपके घर में आसानी से मिल जाती हैं। तो आप लोग भी बनाएं, इंजॉय करें। तो लीजिए दोस्तों, बहुत ही ज़बरदस्त सा ये हल्का फुल्का सा नाश्ता बनके तैयार हो चुका है। ये देखिए, इसे कट करके दिखा रही हूँ, कितना अंदर से सॉफ्ट जालीदार बना हुआ है, ऊपर से क्रस्प हुआ है। तो आप लोग भी बनाएं, इंजॉय करें। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, फिर मैं मिलूँगी इंशाअल्लाह ऐसे ही आसान वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।